प्रिय विद्यार्थियों, आज अपने जोंक या हिरुडिनेरिया का एक्सक्रीटरी सिस्टम या उत्सर्जन तंत्र है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अपने इसकी जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है उसके बारे में ये डायग्राम है। ये तो इसकी जो जो नेफ्रिडिया है उसकी स्ट्रक्चर का डायग्राम है और दूसरा ये इसकी जो सिलेटेड ऑर्गन पाया जाता है एक इसके अंतर्गत उसका डायग्राम, और तीसरा ये है इसका जो नेफ्रिडियल सिस्टम है कौन कौन से खंड में है और कितने हैं। तो जो हिरुडिनेरिया या जोंक है इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो सत्रह जोड़ी सूक्ष्म कुंडलित नलिकाओं का बना हुआ होता है जिन्हें हम नेफ्रिडिया कहते हैं। ये इसके छठे खंड से लेके बाईसवें खंड तक प्रत्येक खंड में एक जोड़ी होते हैं। अच्छा, ये जो नेफ्रिडिया होता है ये दो प्रकार के होते हैं, एक इसका होता है प्री टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया और दूसरा होता है टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया। तो जो पहला इसका प्री टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया है, तो प्री टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया है वो छठे खंड से लेके ग्यारहवें खंड तक होते हैं। तो जो इसके प्रथम छह नेफ्रिडिया है वो टेस्टिकुलर सेक के खंडों से पहले, जैसे टेस्टिस सेक है वो क्या है इसके सातवें खंड से है, तो ये पहले जो छः खंड है छठे खंड से लेके और ग्यारहवें खंड तक, तो बारह बारहवें खंड से लेके और बाईसवें खंड तक इसके अंदर टेस्टिस सेक पाए जाते हैं या टेस्टिकुलर जो ऑर्गन्स होते हैं वो पाए जाते हैं इसमें। तो पहले छठे से ग्यारहवें खंड में होने के कारण इन्हें ही अपने प्री टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया कहते हैं, क्योंकि उन छठे से लेके ग्यारहवें खंड तक टेस्टिस सेक नहीं पाए जाते हैं। अच्छा, ये नेफ्रिडिया भी टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया के समान ही होते हैं, केवल इनकी जो संरचनात्मक रूप से अंतर देखें तो इसकी जो इनिशियल लोब है, जैसे इसकी स्ट्रक्चर में अपने देखेंगे तो प्रारंभिक पाली या जो इनिशियल लोब है वो अपनी ओर की जो वेंट्रल नर्व कॉर्ड है उसके योजी ऊतक में समाप्त हो जाती है डायरेक्ट। अच्छा, इस प्रकार के जो नेफ्रिडिया है इनके अंदर इनके जो खंड हैं उनके अंदर टेस्टिकुलर सैक, पेरिनेफ्रिस्टोमियल एम्पुला और सीलिएटेड ऑर्गन इनका अभाव होता है। जैसे ये डायग्राम है, ये डायग्राम के अंदर दिखा रखा है, तो ये पहले जो स्टा जो स्ट्रक्चर है टेस्टिस सेक और टेस्टिस सेक के अंदर इसके अंदर पेरिनेफ्रोस्टोमियल एम्पुली है और उसके अंदर सिलिएटेड ऑर्गन है, तो इसका अभाव होता है। तो डायरेक्ट जो ये लोब है जो जो कनेक्टिव टिश्यूज़ है या जो योजी ऊतक है उसके अंदर समाप्त हो जाती है, वहाँ पर खुलती है। टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया है, टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया की बात करें तो ये बारहवें खंड से लेके बाईसवें खंड तक होते हैं। तो पीछे की ओर के जो ग्यारह जोड़ी नेफ्रिडिया है जो बारहवें से बाईसवें खंड तक पाए जाते हैं वो टेस्टिकुलर नेफ्रिडिया कहलाते हैं। अच्छा, नाम के आधार पर देखें तो इनको ये नाम इसलिए दिए गए हैं क्योंकि इन्हीं खंडों के अंदर इसका टेस्टिस सेक पाया जाता है। अच्छा, स्ट्रक्चरली अपन देखें संरचनात्मक रूप से तो ये डायग्राम देखो इसके अंदर तो एक जो टेस्टिकुलर नेफ्रा है, उसकी संरचना में कुल छः भाग होते हैं इसके। तो छः भाग में अपने जैसे एक तो इसकी ये डायग्राम में इसकी है मेन लोब, जो ये घोड़े के नाल की आकृति की जो राइट साइड के अंदर जो लोब दिखाई दे रही है वो है मेन लोब। फिर उसके बाद में यहाँ से इसकी वेसिकल डक्ट निकलती है और नीचे ये वेसिकल है इसका, है ना? तो ये वेसिकल और वेसिकल डक्ट आ गई जो कि नेफ्रिडियल पोर के द्वारा बाहर खुलती है। फिर इसके बाद में जो इसकी मेन लोब है, मेन लोब के आगे इसकी एपिकल लोब होती है। फिर एपिकल लोब और जो मेन लोब है उनके बीच के अंदर इसकी एक इनर लोब होती है, या जैसे इन इनर लोब होती है। और इनर लोब के बाद में एक इसके अंदर जो पांचवी है वो इनिशियल लोब है, जो ये आगे की तरफ टेस्टिकुलर सेक तक जाती है। ये इसकी इनिशियल लोब है और छठा जो सीलिएटेड ऑर्गन है ये। तो संरचना के रूप में अपने बात करें तो पहले जो इसकी मेन लोब या जो प्रारंभिक वाली है, जो संरचना में देखें तो ये घोड़े के नाल के आकार की मुख्य संरचना है इसकी, जो क्रोप की दोनों जो डायवर्टिकुला है उनके बीच के अंदर वेंट्रोलेटरल सरफेस पर पाई जाती है। जो नीचे की भाग है वेंट्रोलेटरल सरफेस वहाँ पर पाई जाती है दोनों शिकम के बीच में। और ये दो असमान भुजाओं की बनी हुई होती है, जिसकी प्रारंभिक भुजा इसके अंदर आगे की तरफ है, जैसे ये लंबी आकृति में दिखा रखी है, और पीछे की जो लोब है वो इसकी जो छोटी भुजा है वो है। तो प्रारंभिक जो अग्र भुजा है अपने इनको क्रमशः अग्र भुजा और पश्च भुजा कह सकते हैं। फिर इसके बाद में इसका दूसरा जो पार्ट है वो है वेसिकल और वेसिकल डक्ट। तो मेन लोब की एंटीरियर लिम्ब जो ऊपर की तरफ है वहाँ से इसके अंदर क्या है, इसकी जो भीतरी सीरा है वहाँ पर से एक वेसिकल डक्ट निकलती है और ये पीछे की ओर बढ़कर ब्लेडर या वेसिकल में खुलती है। जैसे ये इसका दिखा रखा है, नीचे की तरफ आ रही है ना, तो ये वेसिकल डक्ट के अंदर ब्लेडर के अंदर खुलती है वेसिकल डक्ट, जो पीछे की ओर वेंट्रोलेटरल पर सरफेस पर स्थित होते हैं। अच्छा, वेसिकल एक बड़े स्ट्रक्चर में बात करें अपने तो ये इसका जो नीचे दिखा रखा है ये इसका क्या है, वेसिकल है। तो वेसिकल एक बड़ा अंडाकार आशय है ये या कोश है, जिसकी पतली भित्ति असंकुचनशील होती है। जो भित्ति होती है वो असंकुचनशील होती है और इसके अंदर सीलिएटेड एपिथेलियम का लेयर पाया जाता है। यह एक छोटी और संकरी नली के द्वारा एक्सक्रीटरी डक्ट के द्वारा बाहर की तरफ खुलता है। जैसे ये छिद्र है, इस छिद्र के द्वारा ये बाहर की तरफ खुलता है। तो वेसिकल से निकलकर ये जो वर्ताकार छिद्र है वो नेफ्रिडियल पोर के द्वारा या नेफ्रिडियोपोर के द्वारा बाहर खुलता है और इस नली और जो वेसिकल के जो मिलने के स्थान है वहाँ पर इसके अंदर सफिंक्टर जो या अवरोधनी कोई वाल्व पाया जाता है, जो कि आवश्यकता से अधिक इसके अंदर जो एक्सक्रेटरी मटेरियल होगा उसको रिलीज़ करने का कार्य करता है और जो स्फिंक्टर होता है वो अनावश्यक जो मटेरियल है उसको बाहर जाने से रोकता है। तो इस तरह की स्ट्रक्चर है। फिर इसके बाद में इसके अंदर एपिकल लोब तीसरी, तो एपिकल लोब ये जो इसकी इस साइड की इनिशियल लोब है, इनिशियल लोब के ऊपर की तरफ ये एक छड़ के समान जो है, छड़ के हैंडल के समान एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है अपने को, ये इसकी एपिकल लोब है। तो मेन लोब की जो पिछली भुजा है, पिछली भुजा का भीतरी स्वतंत्र शिरा एक दृढ़ एपिकल लोब का निर्माण करता है। ये लोब क्रोप के नीचे स्थित होती है। इसका अग्र शिरा कुछ फूला हुआ तथा एक छड़ की छड़ की भांति हैंडल के रूप में होता है और इसकी कोशिकाएं बड़ी और इनके अंदर अनियमित इंटरसेल्यूलर कैनाल्स होती है लगातार, इन सब जो कि आपस में जुड़ी हुई रहती है। फिर चौथा है इसका इनर लोब। तो इनर लोब है वो मेन लोब और जो इसकी एपिकल लोब है, इसके बीच की जो स्ट्रक्चर है, इनके बीच में जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये इसकी इनर लोब है। तो मेन लोब की अगली और पिछली भुजाओं के बीच में फैली हुई एक छोटी इनकरंट लोब या जिसे इनर लोब कहते हैं वो पाई जाती है, जो कि एपिकल लोब की बाहरी सतह के साथ लगभग उसकी आधी लंबाई तक फैली हुई रहती है और पीछे की ओर ये मेन लोब से जुड़ी हुई रहती है। तो ये इसकी जो चौथी इनर लोब जो कि एपिकल और इनिशियल लोब जो वाली है उनके बीच में पाई जाती है। अच्छा, एक इसके अंदर पांचवी है, ये जो पांचवा पार्ट है इसका इनिशियल लोब, इनिशियल लोब या जिसे अपने टेस्टिस लोब भी कहते हैं। तो लोब को घेरे हुए जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है वो इसकी है इनिशियल लोब है जो कि आगे की तरफ। तो ये एक लंबी संकरी पारदर्शी एवं धागे के समान संरचना है जो लंबी नली के समान कोशिकाओं की बनी हुई होती है। अच्छा, इसका जो पश्च सिरा है वो मेन लोब के अग्रभाग से, जो मेन लोब है, जो एंटीरियर जो इसकी लोब का जो अग्रभाग है, आगे का पार्ट है, अग्रभाग से जुड़ा हुआ होता है और यहाँ पर ये अग्र सिरा अंदर की ओर बढ़कर अपनी ओर की टेस्टिस से के ऊपर पहुँच जाता है और यहाँ से ये भी पेरिनेफ्रिडियल एम्पुला के निकट आकर बंद हो जाता है। जैसे इस डायग्राम में जो आगे की तरफ दिखा रखा है, टेस्टिस सेक है, टेस्टिस सेक के अंदर इसकी पेरिनेफ्रोस्टोमियल एम्पुला और एम्पुला के ऊपर की तरफ ये आकर समाप्त हो रहा है। अच्छा, छठा ऑर्गन है इसका सीलिएटेड ऑर्गन। तो सीलिएटेड ऑर्गन जो इसमें लाल रंग के अपने जैसे ये टेस्टिस सेक है, टेस्टिस सेक के अंदर पेरिनेफ्रोस्टोमियल एम्पुला और उसके अंदर सीलिएटेड ऑर्गन पाया जाता है। तो ये जो पेरिनेफ्रो पेरिनेफ्रोस्टोमियल एम्पुला के अंदर एक विशिष्ट संरचना पाई जाती है जिसे अपने सीलिएटेड ऑर्गन कहते हैं।
ये जो सीलिएटेड ऑर्गन होता है वो चार पांच धागों की या स्ट्रैंड के समान संरचनाओं के द्वारा एम्पुला के अंदर लटकी हुई कंडीशन के अंदर पाया जाता है। सीलिएटेड ऑर्गन में मुख्यतः तो दो भाग होते हैं, एक तो इसका स्पंजी केंद्रीय रिजर्वायर होता है और दूसरी उसकी असंख्य सीलिएटेड फनल्स पाई जाती है इसके अंदर। जैसे ये डायग्राम है, इसके अंदर ये डायग्राम में देखो जो पहला ए वाला है ये क्या है, इसका सीलिएटेड ऑर्गन है और दूसरा उसकी फनल है, सीलिएटेड फनल्स है। तो जो केंद्रीय रिजर्वायर या जो केंद्रीय आशय है वो एक स्पंजी भाग है इसका, जो कि संयोजी ऊतक कोशिकाओं के द्वारा निर्मित होता है। अच्छा, इसकी भित्ति पर जो इसका जो केंद्रीय रिजर्वायर है उसकी भित्ति एक एक स्तरीय कोशिकाओं की बनी हुई होती है जिसमें असंख्य सूक्ष्म छिद्र पाए जाते हैं और प्रत्येक छिद्र से ये ईयर शेप्ड बाह्य कर्ण के समान जो संरचना दिखाई दे रही है, सीलिएटेड फनल होता है, वो लगे हुए रहते हैं। अच्छा, सीलिएटेड ऑर्गन इसका विशिष्ट प्रकार का संरचना है जो जोंक के भ्रूणीय काल में नेफ्रिडिया के साथ स्पष्ट रूप से जुड़ा हुआ रहता है और इसके साथ संबंध बनाए रखता है और, और उसी दौरान जो भ्रूणीय काल होता है उसमें ये उत्सर्जी एक्सक्रीटरी फंक्शन का काम करता है, लेकिन अडल्ट कंडीशन के अंदर ये संबंध इनका समाप्त हो जाता है और ये एक्सक्रीशन में भाग नहीं लेता है। अच्छा, प्राणी के अंदर जो हिरुडिनेरिया है, हिरुडिनेरिया की अडल्ट होने पर सीलिएटेड ऑर्गन हीमोसिलोमिक सिस्टम के अंतर्गत हीमो इसकी जो हीमोसिलोमिक कणिकाओं का निर्माण करने का कार्य करता है। तो इस प्रकार से ये इसके अंदर इसका सीलिएटेड ऑर्गन। तो मुख्य रूप से इसके अंदर जो नेफ्रीडिया होता है, नेफ्रीडिया के छह पाली है, ये छह लोब्स हैं जिनके द्वारा ये बने होते हैं, जिनके अंदर मेन लोब, वेसिकल और vesicle ducts, apical lobe, inner lobe, initial lobe और सीलिएटेड ऑर्गन, इनके द्वारा ये मिलकर बनता है। अच्छा, इसके बाद में अपने इसकी जो हिस्टोलॉजी की बात करें कि ये किस तरह से आपस में सारी की सारी लोब्स होती है वो जुड़ी हुई कंडीशन के अंदर पाई जाती है। तो नेफ्रिडिया की लोब्स जो पालियां हैं वो ग्रंथिल कोशिकाओं के समूह की बनी हुई होती है। इसके अंदर जो नलिकाएं या जो कैनाल्स है वो एक जुड़े हुए तंत्र के रूप में पाई जाती है। तो इसकी जो इनिशियल लोब है, इनिशियल लोब जो एक सिरे से दूसरे सिरे तक नलिकाकार कोशिकाओं की एक पंक्ति के द्वारा बनी हुई होती है, इसके अंदर एक इंट्रासेल्यूलर कैनाल या जो इसकी अंतःकोशिकीय नलिकाएं होती है वो पाई जाती है। अच्छा, शेष सभी लोब्स के अंदर से एक सतत केंद्रीय कैनाल या जो सेंट्रल कैनाल है वो होती है, जो एपिकल लोब के प्रारंभिक भाग से स्टार्ट होकर विभिन्न लोब्स के अंदर एक जटिल मार्ग से गुजरती हुई मेन लोब की जो एंटीरियर लिम्ब है, जो अग्रभुजा है, उसके निकट आकर वेसिकल डक्ट में प्रवेश कर जाती है। तो ये इस तरह से इसके अंदर सारी जो कोशिकाएँ हैं वो कोशिकाएँ एक्सक्रीटरी मटेरियल को कलेक्ट करती है और कलेक्ट करने के बाद में वेसिकल डक्ट के अंदर डाल डाल दी जाती है। तो इस तरह से इसकी जो हिस्टोलॉजी है, हिस्टोलॉजी के अंदर जो सारी की सारी लोब्स हैं वो आपस में नलिकाओं के द्वारा जो इसकी जो अंतःकोशिकीय कैनाल्स हैं उनके द्वारा जुड़ी हुई रहती है। अच्छा, इसकी फिजियोलॉजी की बात करें अपनी, फिजियोलॉजी ऑफ एक्सक्रेशन, तो ये जैसे कि अपने पहले ही इसका अपन देख चुके हैं कि अडल्ट जंतु के अंदर इसका जो सीलिएटेड ऑर्गन नेफ्रिडिया से अलग हो जाता है, केवल भ्रूणीय अवस्था के अंदर वो जुड़ा हुआ रहता है। तो ये जो सीलिएटेड ऑर्गन है वो नेफ्रिडिया से पृथक हो जाता है और अब ये उत्सर्जी कार्य नहीं करता है, बल्कि हीमोसिलोमिक सिस्टम के लिए हीमोसिलोमिक कणिकाओं का निर्माण करने का कार्य करता है। अच्छा, मुख्य जो नेफ्रिडिया है, मुख्य नेफ्रिडिया ये वास्तविक रूप से इसका एक्सक्रेशन का कार्य करता है और जो इसकी जल की अधिकता है या फिर इसके अंदर नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ है, मुख्य रूप से जैसे इसके अंदर अधिकतर अमोनिया और कुछ यूरिया का उत्सर्जन किया जाता है। अच्छा, नेफ्रिडिया के अंदर असंख्य हीमोसिलोमिक वाहिकाओं की ब्रांचेज होती है। जैसे अपने इसकी जो हीमोसिलोमिक सिस्टम पढ़ा है तो उसके अंतर्गत देखा है कि इसकी जो हीमोसिलोमिक कैपिलरीज हैं वो नेफ्रिडिया तक जाती है। तो ये जो इसकी ब्रांचेज होती है वो नेफ्रिडिया तक जाती है और नेफ्रिडिया की जो ग्रंथिल कोशिकाएं हैं, जो ग्लैंड सेल्स हैं, वो हीमोसिलोमिक फ्लूइड से उत्सर्जी पदार्थों को पृथक कर लेती है, अलग कर लेती है और अंत में उत्सर्जी द्रव को वेसिकल में इकट्ठा करके और नेफ्रिडियल पोर से बाहर विसर्जित कर दिया जाता है। तो इस तरह से इसके अंदर जो उत्सर्जन होता है, तो ये जो प्रत्येक खंड के अंदर एक जोड़ी नेफ्रिडिया होता है इसका, तो वो हर खंड के जो जितने भी एक्सक्रेशन का जो है तो वो हीमोसिलोमिक जो वाहिकाएं हैं, हीमोसिलोमिक वाहिकाओं की ब्रांचेज या जो उसका कैपिलरी सिस्टम है, वहाँ से डायरेक्ट इसकी जो ग्लैंड्स है वो एक्सक्रीटरी मटेरियल का सिलेक्शन चयन करती है वहाँ से उनको और निकाल वहाँ से लेने के बाद में ये ग्लैंड सेल्स ये नेफ्रिडियल पोर के द्वारा बाहर पृथक कर दी जाती है। तो इस तरह से इसके अंदर जो इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो है। और एक्सक्रेशन के अंदर मुख्य रूप से जो अमोनिया और यूरिया इसके अंदर या जो बॉडी के अंदर अधिक मात्रा के अंदर जो पानी है उसका एक्सक्रेशन किया जाता है। Thank you.